I E S, GATE, P S U and all technical exams की कंप्लीट हैंड रिटन नोट्स के साथ ऑनलाइन स्टडी करने के लिए वीडियो के नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन के ऊपर क्लिक कर लेवे और लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें।
हेलो, अच्छा, जो भी हमारा स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग का पार्ट चल रहा है, स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग में वो चलता रहेगा, ठीक है। लेकिन साइड बाय साइड हम क्या कर रहे हैं, ये soil mechanics and foundation engineering भी शुरू कर रहे हैं, क्योंकि because of this is very important subject for I E S, GATE, P S Us, ठीक है, S S C, J N, किसी भी सिविल इंजीनियरिंग से रिलेटेड किसी भी कोई भी एग्जाम दोगे आप तो ये soil soil mechanics important chapter है या फिर इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। तो जो हमारा स्ट्रक्चरल डिज़ाइन जो पार्ट चल रहा है, स्ट्रक्चरल डिज़ाइन में क्या क्या कवर कर लिया हमने, ठीक है, उसमें सोम कंप्लीट कर लिया, ठीक है, और टोस हमारा चल रहा है, ये दोनों एनालिसिस पार्ट हो गए, ठीक है। इसके बाद में जो चलेगा वो क्या चलेगा, इसके बाद में स्टील, ओके, इसके बाद स्टील पढ़ेंगे एंड then R C C, ठीक है, उसके बाद में मैसोनरी है, ठीक है, pre stressed pre stressed concrete है, ओके, पी एच सी, ये सारे कुछ साइड बाय चलेंगे। टोक टोस के बाद में स्टील पढ़ लेंगे या फिर आर सी सी कर लेंगे पहले, उसके बाद में फिर आर सी सी, या अगर पहले स्टील पढ़ लेंगे, ठीक है, स्टील के बाद में आर सी सी देख लेंगे, आर सी सी के बाद में pre stressed concrete and then masonry, ये चलेगा, ठीक है, वो साइड बाय साइड चलता रहेगा हमारा, ठीक है, जो तो चल ही रहे हैं, ठीक है। अब साथ के साथ हम क्या करेंगे, सोइल के भी मैं बीच बीच में लेक्चर्स डालता रहूँगा, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। अब इसमें जो जो पार्ट हम कवर करेंगे, जो जो हमारा कवर करेंगे वो देख लो क्या क्या कवर करेंगे, ठीक है। चैप्टर अब देखो ये इसमें जो सीरीज़ दे रखी है, जरूर नहीं इसी सीरीज़ से पढ़े, ये तो मैंने क्या है सिलेबस की कहीं से फोटो नहीं, अब ये जो सिलेबस है वो कंप्लीट I E S के लिए, ठीक है, यहाँ लिख देता हूँ मैं I E S के लिए, या फिर आप गेट दो, ठीक है, I E S को अब ई एस ई बोलेंगे, ठीक है, ये इसका सल ये नाम इसका चेंज हो गया था पहले ही, लेकिन हम I E S I कहते हैं, ई एस ई गेट या फिर पी एस यू, ठीक है, S S C J N, state J N, मतलब सिविल इंजीनियरिंग से रिलेटेड आप कहीं भी एग्जाम दोगे तो टेक्निकल में जो भी सिलेबस आएगा, जो मेरे जो लेक्चर्स हैं उनसे बाहर कभी भी नहीं आएगा। या तो आप प्रीवियस लेक्चर्स, प्रीवियस जो पेपर्स है उनका सिलेबस उठा करके देख लो, या फिर आगे जब आए उनसे मिला लेना आप, ठीक है। तो इसमें जो भी हमारा रहेगा वो सबसे पहले जो चैप्टर है वो सॉइल फॉर्मेशन की, हमारा सॉइल का फॉर्मेशन हुआ कैसे, ठीक है, आप ये डिटेल से पढ़ लो इनके, ठीक है, ये डिटेल देख लो कि क्या क्या है। सिलेबस आपको ध्यान रहना चाहिए, क्योंकि सिलेबस अगर if you know syllabus you complete your ninety percent, ninety eighty percent part, ठीक है। अगर आपको सिलेबस ध्यान है तो एट्टी परसेंट तो आपका काम ऐसे ही हो जाता है। सेकेंड है Properties of soil, कि सोइल की क्या क्या प्रॉपर्टीज़ हैं, एंड then ये सिलेबस, ठीक है, ये यहाँ से सिलेबस, बाकी का सिलेबस यहाँ से लेकर के आप फिर ऊपर है सिलेबस, ओके, यहाँ से लेके ये बाकी का सिलेबस यहाँ पर ये रहा। एंड then तीसरा चैप्टर रहेगा identification and classification of soil, इसमें आप ये पूरा कुछ देख लो क्या क्या है। एंड then fourth रहेगा वो रहेगा soil structure and clay minerals, ओके, इसके बाद में जो ये रहा बाकी का, इसके बाद में जो चैप्टर नंबर फाइव है वो रहेगा सॉइल कॉम्पैक्शन, ठीक है। फिर यहाँ से ये जो पूरा सिलेबस आप यहाँ से यहाँ तक देख लो, एंड इसके आगे का ऊपर है। ओके, इसका आगे का सिलेबस ये रहा, ठीक है। And then six number chapter है principle of effective stress capillarity and permeability. Okay, permeability क्या होती है, कैपिलरी स्ट्रेस क्या होता है, ये सारा कुछ। उसके बाद में चैप्टर नंबर सेवन है वो है seepage through soil. Okay, soil के थ्रू सीपेज किस तरीके से होगा, ठीक है। चैप्टर नंबर एट है stress distribution in soil. Soil के अंदर हमारा स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूशन किस तरीके से होता है। जैसे स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल में क्या देखा था कि स्ट्रेस बार्स में, ठीक है, स्ट्रक्चर्स में किस तरीके से स्ट्रेस जनरेट होता है। यहाँ पर सोइल में देखेंगे कि सोइल में स्ट्रेस किस तरीके से जनरेट होता है, कितना जनरेट होता है, कैसे होता है, ठीक है। आगे का ऊपर है यहाँ पर। And chapter number nine is compressibility and consolidation of soil. इसका कंप्लीट सिलेबस अब ये दिख रहा है ना, विजिबल है, आप पढ़ लेना syllabus complete. Okay, chapter number ten है shear strength of soil. Soil में जो भी शियर स्ट्रेंथ रहेगी वो कितनी रहेगी। चैप्टर नंबर इलेवन है earth pressure and retaining walls. Retaining walls आप जानते हो ना किस तरीके की होती है। जो भी हमारा जो सोइल अगर कहीं पर हम कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं तो सोइल, जो भी सोइल है उस पार्ट को रोकने के लिए जो भी वॉल्स डिजाइन होती है, ठीक है, उसको अर्थ जो प्रेशर लगता है वो अर्थ प्रेशर होता है, और जो वॉल्स रहती है वो रिटेनिंग वॉल्स रहती है। ओके, सिलेबस देखो ये रहा आगे का इसका, ठीक है। उसके बाद में स्टेबिलिटी ऑफ स्लोप, जब स्लोप रहेंगे उस, उसकी स्टेबिलिटी क्या रहेगी। ओके, आगे का यहाँ तक है, ठीक है, ये आगे का यहाँ नहीं है, ठीक है, इसका आगे का यहाँ तक खत्म होकर के ये आगे ऊपर है। ओके, यहाँ है, ये रहा, ठीक है। देखो यहाँ पर लिखा हुआ ट्वेल्व पॉइंट सिक्स, ये इनसे समझ लेना आप, ठीक है। वैसे तो मैं बता ही रहा हूँ कहाँ है। फिर सोइल चैप्टर नंबर थर्टीन है सोइल एक्सप्लोरेशन। ओके, सोइल का एक्सप्लोरेशन किस तरीके से होगा, ठीक है, फटाफट देख लेते हैं। एंड then fourteen है सोइल इम्प्रूवमेंट, कि इम्प्रूवमेंट किस तरीके से होगा सोइल के अंदर। Fifteen number chapter bearing capacity and shallow foundation, यहाँ से फाउंडेशन का पार्ट आ गया हमारा, ठीक है। यहाँ पर सोइल फिनिश हो जाती है, फिर फाउंडेशन का पार्ट आ गया, bearing capacity and shallow foundation and deep foundation, दो ही है इसका। इसका आगे सिलेबस देखो ये fifteen point three and then fifteen point four, ठीक है, यहाँ से ये सिलेबस चल रहा है। Okay, and then last and final chapter रहेगा फाउंडेशन के रिलेटेड, वो रहेगा डीप फाउंडेशन। ओके, बाकी का पार्ट इसका सिलेबस ऊपर है, ये आप देख लो यहाँ से ये रहा। ओके, यहाँ ये कंप्लीट सिलेबस मैंने आपको बता दिया है। हमारे जो आर सोम टोस वगैरह तो चली रही है, और साथ ही साथ ये सोइल भी चलती रहेगी, इंपॉर्टेंट चैप्टर है तो आप पढ़ते रहना इनको ना, ठीक है। तो नेक्स्ट लेक्चर रहेगा, जो भी अब जो आगे के लेक्चर्स रहेंगे वो लेक्चर नंबर फर्स्ट से हम स्टार्ट कर देंगे। Okay, wish you very all the best and समझने की कोशिश किया करो, ट्राई किया करो समझने का, ठीक है। मैं अगर मैं जो कुछ बताता हूँ वो समझ नहीं भी आता है तो आप खुद से ट्राई करोगे तो समझ आएगा। ओके, खुद एफर्ट नहीं लगाओगे तो फिर चाहे कितना ही कोई भी समझाए समझ नहीं आएगा, आपको एफर्ट लगाना पड़ेगा। And then wish you very all the best, thank you for watching this lecture.